corona से रिकवर करने वाले बच्चों में अब मल्टी सिस्टम इंफ्लेमेटरी सिंड्रोम एक नई चुनौती के रूप में सामने आ रहा है। दिल्ली एनसीआर में ही मल्टी सिस्टम इंफ्लेमेटरी सिंड्रोम के 177 मामले सामने आए। इनमें से भी अकेले दिल्ली में ही 109 केस हैं। राजधानी के अलावा गुड़गांव और फरीदाबाद में अड़सठ मामले सामने आए। इस बीमारी की चपेट में छः महीने से लेकर पंद्रह साल तक के बच्चे आ रहे हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि ये corona से संक्रमण होने के चार छः सप्ताह बाद बच्चों के शरीर में आना शुरू हो जाता है। दरअसल मल्टी सिस्टम इंफ्लेमेटरी सिंड्रोम यानी कि एमआईएससी होने का खतरा उन बच्चों में होता है जो corona वायरस महामारी से उभरे हैं और कई सप्ताह बाद इसे इन बच्चों में देखा गया। हालांकि ये सिंड्रोम रेयर है और ये तब होता है जब corona का संक्रमण खत्म हो जाता है और corona के खिलाफ एक बच्चे के शरीर में एंटीबॉडी विकसित हो जाती है, जो बच्चे के शरीर के आंतरिक अंगों में एलर्जी की प्रक्रिया देना शुरू कर देते हैं। डॉक्टर्स का मानना है कि वो नहीं कह सकते कि मल्टी सिस्टम इंफ्लेमेटरी सिंड्रोम कितना खतरनाक है, लेकिन वो ये ज़रूर कह सकते हैं कि संक्रमण निश्चित रूप से बच्चों को बुरी तरह से प्रभावित करता है। यही नहीं है, मल्टी सिस्टम इंफ्लेमेटरी सिंड्रोम बच्चों के हृदय, गुर्दे और लीवर को बुरी तरह से प्रभावित कर सकता है। खबरों में बने रहने के लिए ग्रामीण भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।